आज हम बनाते हैं बिना मसाले का बहुत ही मसालेदार खाना। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे पॉसिबल है? तो हाँ जी, हम बनाने वाले हैं paneer handi makhani. बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यमी है। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं कि कैसे बनाना है। एंड तक आप वीडियो को देखिएगा और बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले उसके लिए एक पैन लेना है और उसमें ऐड करना है एक टेबल स्पून जितना ऑयल, जो नॉर्मल कुकिंग ऑयल होता है उसे ऐड कर लीजिए। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का प्याज कट कर दिया है क्यूब्स के आकार का। तो प्याज को कट कर लीजिए और अच्छे से ऑयल में उसे भून लीजिए। मीडियम फ्लेम पे रखते हुए हल्के हल्के इसे भून लेंगे। हम यहाँ पे ग्रेवी बनाने वाले हैं मोस्टली, तो आप चाहे तो प्याज को पहले भी भून सकते हैं, बट ये वाला जो प्रोसेस है इससे हमारी जो सब्जी है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और कच्चापन बिल्कुल हमें लगता नहीं है। तो सबसे बेस्ट प्रोसेस है ग्रेवी के लिए। तो हम यहाँ पे ऑनियन को भून लेंगे और ऊपर से थोड़ा नमक डाल दिया है ताकि ऑनियन जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। अब यहाँ पे लहसुन की कलियाँ भी हमने कुछ डाल दी है, तो इससे क्या होगा ना, जैसे हमारा काफ़ी मेहनत भी बच जाता है और सच में खाना बहुत ज़्यादा टेस्टी बना बनता है अगर हम इस प्रोसेस को फॉलो करते हैं, क्योंकि ना हमें अदरक लहसुन का पेस्ट बनाना है, अलग से कुछ नहीं करना होता है। तो उसे पहले हम साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए और कुछ खड़े मसाले लेते हैं, यानी कि दो मैंने यहाँ रेड चिली लिया है, तेज़पत्ता लिया है, लौंग और चार इलायची ली है। तो इन सारे ही चीज़ों को हल्का सा रोस्ट कर लिया है और रोस्ट करने के बाद इसमें मैंने कुछ खड़े धनिए भी डाले हैं, इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो हम क्या करेंगे ना, इसे हल्का सा दरदरा मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे कुछ इस तरीके से। तो हमारा ये एक मसाला रेडी हो जाएगा। इसे अलग से एक छोटी से बाउल में निकाल के हम रख देते हैं एंड सेकेंड प्रोसेस जो है वो कर लेते हैं। अब क्या करना है, सेम मिक्सर ग्राइंडर में यहाँ पे मैंने काजू मगज हल्के गर्म पानी में डाल दिए थे, यानी कि पानी अच्छे से बॉईल था उसमें डाल दिए थे, तो ये सॉफ्ट हो गए हैं। तो यहाँ पे ना आप चाहे तो सिर्फ काजू भी ले सकते हैं, दस बारह काजू ले लीजिएगा। अगर दोनों मिक्स लेते हैं तो भी बहुत अच्छी बात है, मेरे पास दोनों ही अवेलेबल थे तो मैंने ले लिए। इसमें इस तरह से इसे भी ग्राइंड कर लेना है। अगर ये थोड़ा ड्राई लगे ना तो आप इसमें हल्का सा दूध डाल के इसका पेस्ट बना लीजिए। अब ये भी रेडी हो गया है, साइड में रख लेते हैं। अब हमें चाहिए ऑनियन। तो जो ऑनियन हमने रोस्ट करे थे ना उसी का हमने पेस्ट बना लिया है, लहसुन और ऑनियन का। सेम कढ़ाई में हम फिर से ऑयल ऐड करेंगे, दो टेबल स्पून ऑयल ऐड कर लीजिएगा। और हमें यहाँ पे बटर की भी नीड है, हो सके तो अगर आपके पास ज़्यादा बटर हो तो तेल की मात्रा आप कम कर सकते हैं, बट मेरे पास यहाँ पे थोड़ा सा बटर था, एक टेबल स्पून से थोड़ा सा कम, तो वो मैं ऑयल गर्म होने के बाद ऐड कर देती हूँ। बटर को कभी भी सीधे डायरेक्टली ना डालें, बहुत जल्दी जल जाता है इसीलिए। तो ऑयल और बटर अच्छे से गर्म हो चुके हैं, तो ये जो ऑनियन का पेस्ट हमने बनाया था वो हमें यहाँ पर ऐड कर देना है।
गैस की फ्लेम को मीडियम हाई रखना है और अच्छे से इसे चलाते हुए पका लेना है। तो ये हल्का हल्का जब पकने लग जाए ना तो यहाँ पे आधा टीस्पून आपको डालना है काली मिर्च पाउडर। पाउडर मतलब एकदम बारीक नहीं, दरदरी पीसी होनी चाहिए। वैसे तो इसमें वाइट पेपर पाउडर ही डलता है, बट मेरे पास अवेलेबल नहीं है, सो मैंने यहाँ पे ब्लैक पेपर दरदरा पीसा हुआ काली मिर्च मैंने ऐड किया है। अदरवाइज़ आपकी ग्रेवी ना काली हो जाएगी अगर आप पाउडर यूज़ करेंगे। दो मैंने यहाँ पे हरी मिर्ची खड़ी कटी हुई डाली है, बारीक काट करके नहीं डालना है, हो सके तो एक के दो टुकड़े करके भी डाल सकते हैं, खड़े कर कट कर लीजिएगा आप। अब हम क्या करेंगे, जो काजू मगज का पेस्ट मतलब हमने जिस मिक्सर ग्राइंडर में बनाया था उसमें काफ़ी पेस्ट लगा हुआ होता है, तो थोड़ा सा उसमें पानी डाल के रखें और जब ज़रूरत हो तो वो वाला पानी आप इस्तेमाल करें। तो मैं हल्का सा यहाँ पे पानी डाला है, करीबन दो टेबल स्पून जितना। तो इससे क्या है ना, हमारे अनियन और ज़्यादा अच्छे से पक जाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा पानी डाल के मीडियम फ्लेम पे पकाएं और इसके बाद ये जो मसाला हमने बनाया था इसे हमें डालना है। तो ये थोड़ा मुझे ज़्यादा लग रहा है तो मैंने करीबन आधा टीस्पून जितना रहने दिया है, बाकी का मसाला मैंने यूज़ कर लिया है। अगर आप थोड़ा ज़्यादा चटपटा पसंद करते हैं तो डाल सकते हैं, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, बट ये थोड़ा खड़ा मसाला है तो मैं अवॉइड करती हूँ। तो वो मैंने डाल दिया। अब डाला है मैंने यहाँ पे आधा कप यानी वन फोर कप जितना दही, सॉरी, तो वन फोर्थ एकदम फ्रेश वाला दही लेना है, खट्टा दही नहीं लेना है। नॉर्मल जो दही आता है ना फ्रेश दही, वो आप ले लीजिएगा। तो दही हम ऐड कर लेते हैं एंड दही अच्छे से थोड़ा पक जाए तो फिर हम ये काजू मगज का जो पेस्ट बना के रखा था ना उसे ऐड कर देंगे। एकदम बिल्कुल भी कटोरी में नहीं छोड़ेंगे, सारा डाल देंगे। भाई काजू महंगे जो हैं, तो चलो ये हो गया। अब क्या करते हैं ना, इसे मीडियम फ्लेम पे पकाना, हाई नहीं रखना है बहुत ज़्यादा, क्योंकि सारी चीज़ें बहुत इजीली पक जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है मीडियम फ्लेम पे। ऑलरेडी जो हमारा पेन है ना वो काफ़ी ज़्यादा गर्म ही है। तो हम इन तीनों ही चीज़ों को पका लेते हैं और यहाँ पे थोड़ा स्वाद अनुसार हम नमक डाल देंगे। अब हम डालेंगे दूध की मलाई। तो यहाँ पे जो एक तो क्रीम यूज़ करते हैं जनरली रेस्टोरेंट वगैरह में क्या होता है ना, मार्केट का जो क्रीम आता है वो यूज़ करते हैं, बट हम घर की मलाई ही जो है वो डाल देंगे, काफ़ी अच्छा टेक्सचर आएगा इससे हमारी ग्रेवी में। और ये एक तरह से वाइट ग्रेवी बट रेगुलर जो हम बनाते हैं ना ये उस तरीके की नहीं है, आप देख सकते हैं बिल्कुल इसका जो टेस्ट है ना वो बहुत ही ज़्यादा यूनिक, इवन ये फाइव स्टार डिश है ऐसा आप बोल सकते हैं। अगर आप रेस्टोरेंट में सच में जाके एक डिश का ऑर्डर करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होगी। तो अब हम क्या करेंगे, धीरे से जैसे पक जाता है ना, ऊपर से एक टेबल स्पून भर के बारीक क्रश करी हुई कसूरी मेथी और आधा टीस्पून आपको गरम मसाला डाल देना है। तो ये दोनों ही चीज़ें हम ऐड कर लेते हैं और फिर से दोबारा से मिक्स करेंगे। यहाँ पे थोड़ी सी मेरी ग्रेवी आपको रेडनेस दिख रही है, उसका रीज़न है कि मैंने रेड चिली को पीस के डाला था और यहाँ पे हमारे पास वाइट पेपर नहीं था, इसीलिए अगर वाइट पेपर होता तो ये और ज़्यादा वाइट हो जाती, यानी कि हमने काली मिर्च का इस्तेमाल किया है, सो कोई इशू नहीं है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है ये। अब हम डालेंगे paneer. paneer मैंने कुछ क्यूब में इस तरह से कट किया था, एक्चुअली मैंने ये घर पर बनाया हुआ paneer है, तो इसीलिए अगर आप चाहें तो कोई और एंगल से भी paneer को काट के डाल सकते हैं, जिससे ज़्यादा सुंदर दिखेगा।
और आप चाहें तो paneer को रोस्ट करके भी डाल सकते हैं। मैंने नॉर्मल प्लेन paneer कच्चा ही डाला है, क्योंकि कच्चा paneer जब अच्छे से पक जाता है ना तो बहुत अच्छा सॉफ्ट हो जाता है, खाने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगता है। paneer ऐड करने के बाद मीडियम फ्लेम पे इसे पकाना है। एक्चुअली ना मेरी कढ़ाई बहुत भाग जाती है बार बार, इसलिए मुझे पकड़ के रखना पड़ता है, पता नहीं क्यों। सो अब इसे पका रहे हैं। ऊपर से ये थोड़ा सा जो पानी और काजू मगज वाले मिक्सर ग्राइंडर में बचा था वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। हमें जो ग्रेवी रखनी है ना, बस बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है। तो इसमें क्या हल्का सा पानी और ज़्यादा अगर आपको और ठीक लगता है ना तो थोड़ा सा आप इसमें दूध ऐड कर दीजिएगा, ना कि पानी ऐड करें। तो इस हिसाब से ये ग्रेवी की थिकनेस नॉर्मली यही रहती है। इससे ज़्यादा पानी अगर आप डालेंगे, लिक्विड करने की कोशिश करेंगे तो इसका पूरा टेक्सचर बिगड़ जाएगा, इसलिए बिल्कुल भी ऐड ना करें। सिर्फ पकाने के पर्पज़ से हमें जो पानी चाहिए वही डालना है, ताकि हमारा paneer अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। थोड़ा सा नमक मुझे कम लग रहा था तो स्वाद अनुसार मैं ऊपर से दोबारा से नमक ऐड कर देती हूँ और एकदम मीडियम फ्लेम पे आप यहाँ पे देख सकते हैं उसे पकने के लिए छोड़ दूँगी करीबन ढाई से तीन मिनट के लिए। इसके बाद मैं चेक करूँगी तो आप देख सकते हैं काफ़ी ऑयल साइड में निकल के अच्छे से आ चुका है। इसका मतलब ये कि हमारी सब्जी प्रॉपर तरीके से पक चुकी है। तो यहाँ पे सब्जी के ऊपर से हम डाल देंगे हरा धनिया। मैं पहले नहीं काटी थी, फ्रेश धनिया मैंने धो करके काट के डाल दिया है। एंड दूसरा है, अब ये जो सब्जी है ना पकने के बाद इसी पॉइंट पे इसी तरीके से आप इसे सीधा सर्व कर सकते हैं, बट हम करेंगे थोड़ा सा कुछ यूनिक, जिससे हमारी सब्जी जो है ना देखने में खूबसूरत लगे, तो फिर खाने की तो क्या ही बात हो। थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लीजिए एक पेन में, और जो तड़का पेन हो या फिर जिसमें भी। और यहाँ पे ना आपको ऐड करना है कैप्सिकम। यहाँ पे अगर आपके पास अलग-अलग तरह की कैप्सिकम्स है, येलो रेड, तो आप वो भी कर सकते हैं, बट मेरे पास ग्रीन वाली थी, प्लस मैंने टमाटर ऐड किए हैं क्यूब में। बीज के जो इसके दाने होते हैं ना टमाटर के, वो निकाल देना है। और अदरक ऐड करना है, ऐसे लंबी कटी हुई जूलियट वाली अदरक जो होती है ना वो काट के आपको ऐड करना है। तो ये क्या है ना, तेल में अच्छे से पकने दीजिए, इसका क्रंच नहीं जाना चाहिए। मतलब आप इसे इतनी ज़्यादा ना पकाएं कि ये बहुत ज़्यादा सब्जी जैसी सॉफ्ट हो जाए। इसे मीडियम पका लीजिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो एकदम बहुत ज़्यादा कड़क है वो नहीं, बट क्रंच इसका बिल्कुल भी ना जाए। तो ये हमारी सब्जी को और ही ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने वाला है। तो सबसे सिंपल और इजी प्रोसेस है। यहाँ पे आप चाहें तो इसे बटर में भी फ्राई कर सकते हैं और मैंने इसे ऑयल में फ्राई किया है। तो अब क्या करेंगे ना, इसे अच्छे से पका लेंगे इस तरह से चलाते हुए, और दो मिनट फिर हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और पेन चेंज कर देंगे। वापस से उस पेन को रखेंगे और उसमें हम ऐड करेंगे वापस से, ये मीडियम फ्लेम पे रखना है। और अब क्या करना है, ये जो तड़का बनाया है ना हमने, ये हमें ऊपर से डाल देना है। तो इससे हमारी सब्जी बहुत ही ज़्यादा सुंदर और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। जब टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं और गरम-गरम सब्जी में थोड़ा हम पका लेते हैं ना, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। मतलब काफ़ी ज़्यादा ऐसा लगता है कि काफ़ी एक्सपेंसिव डिश खा रहे हैं हम, और वाकई में है भी।
तो ये देखिए यहाँ पे इस तरह से हमने मिला दिया है और यहाँ पे ये इसके जो कलरफुल दिख रहा है ना, ग्रीन रेड, बहुत अच्छा है। अगर टमाटर थोड़े और ज़्यादा होते तो वो भी आप डाल सकते हैं, क्योंकि हम सैलेड में तो खाते ही हैं, तो सब्जी में भी साथ में खाने में अच्छे लगते हैं। इस सब्जी को आप बटर नान के साथ, नॉर्मल चपाती के साथ, किसी भी तरीके से खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगती है, मतलब इसका टेस्ट ना एकदम रेगुलर हमारी paneer की सब्जी से बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। तो दोस्तों एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी और आपने इसे बनाया तो आपको क्या कॉम्प्लिकेशंस आई। तो इस तरह से ये हमारी सब्जी तैयार है। हमने इसे ऑफ कर दिया था और थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया था। अब हम क्या करेंगे ना, सर्व कर लेते हैं। तो मैं सर्व करके भी दिखा देती हूँ। यहाँ पे आप इसकी थिकनेस वगैरह सारी चीज़ें इजीली देख सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी बनी है हमारी ये सब्जी और बहुत ही यूनिक टेस्टी है। इसमें हमने ना हल्दी, ना रेड चिली, ना ऐसा कोई मसाला नहीं डाला है, ना धनिया पाउडर। तो आप सोच ही सकते हैं कि इसका टेस्ट किस तरीके का होगा। मतलब जब हम पास्ता वगैरह खाते हैं ना, जो वेस्टर्न टाइप के फूड्स, ये थोड़ी उसके जैसी लगती है और थोड़ा हमें चेंज भी मिल जाता है, क्योंकि कोई बहुत ज़्यादा ऐसे इंग्रेडिएंट्स हमें नहीं चाहिए होते हैं कि हमारे घर पर ना हो। तो दोस्तों आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करेगा, खाइएगा और बहुत ज़्यादा मज़े कीजिएगा। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आपको सच में अगर ये रेसिपी पसंद आई है ना तो प्लीज़ इसे लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।